हर हर महादेव नमस्कार राधे राधे सबको मैं गरीमा स्वागत करती हूँ अपने नए ब्लोग में तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद अच्छे होंगे दोस्तों तो कल मैंने एक वीडियो छोड़ा था जो कोई भाई है की बहन है नहीं मालूम है लेकिन वो जो है कमेंट किये हैं कि गुलाम है दर जो है अपने सौधी गये थे कमाने के लिए और सीमा को उसके बच्चे को रूम लेकर के रेंड पे 10,000 पे जो रखे हुए थे कमा के वहां से पैसा भीजते थे सीमा जो ऐसा हरकत करी वो गलत औरत है ठीक है हम मानते हैं सीमा गलत औरत है गलत करी हम मानत हैं सीमा को ऐसा नहीं करना चाहिए एक आदमी जब बाहर जाता है कमाने के लिए तो अपने बीबी बच्चे और सब परिवार को अच्छे से रखने के लिए घर चोड़कर बाहर जाता है कमाने के लिए सही बात है सीमा का ऐसा नहीं करना चाहिए उसको अपना घर समालना च चाहिए से लेकिन सीमा को जो आजादी भारत में मिल रही है वहांपे नहीं मिल रहा कि यहां पर आई गलत तरीके से हम मानते हैं सीमा गलत है यह भी मानते है तो कानून जिसको गलत बोलेगा हम उसको मान लेंगे है ना लेकिन जो आँख से देख रहे हैं तो वहीं बोलेंगे हम और सीमा ने गलत किया है यह हम भी मानते हैं जो नहीं करना चाहिए बच्चों जो है चार बच्चों की लाइप खराब कर दी है और हो रहा है जो अब बच्चे अपने देश में रहते हैं अपने बाप के पास म यहां नेपाल में भी के चल रहा है दोसते हैं लोग उन्म भी बात बोले इसी मा गलत है तुम गलत करी है नहीं करना चाहिए लेकिन बात यहां पर आती है जो बहुत से वीडियो आता है पाकिस्तान के भाई बहने छोड़ते हैं और भारत के भी कुछ भाई बहने जो छोड़ते हैं मेरा कहना यह है कि गाली गलोज ना करके अच्छे से सालिंता से अपनी बात रख सकते हैं किवह नहीं हैं जरूरी नहीं है हम गाली गुप्ता लें सिमों की मैख्या लीका जोह मोभीन सर एकृ यह को अब अबाद द्रभाशा का परियोग नौना करें किसी को गाली गलोज ना करें बात रखना है बात से बात रुखिए लेकिन एक दो channel है जो इंडिया की है वह देखे हैं यहारी ज़ाधा बड़ा channel भी नहीं रहे लेकिन गाली तो वह गाली तो इतना दे रहे हैं इतना दे रहे हैं कि सायव क्या बताएं हैं खुद्ध महिला हो करए मahिला को पर इस तरीके से तार तार करना को जरूरी यह बात रखिए video बनाई यह हम यह नहीं कह रहे हैं कि आप लोग video मत बनाईए विरोड दो मत करिए करिए लेकिन गाली GS मत नश्हां हम लड़िये मत यह सीमा के चक्कर में वीडियो बनाने के चक्कर में आपस में विड़ जाते हैं उनके लाइप में जाते हैं तो गलत कमेंड करते हैं उनके लाइप में जाते हैं तो गलत कमेंड वह फेक आइडी बना करके यह कहां तक का सही है मैं इस चीज को बोल रही हूं बिरोद करिये वीडियो बन बहुत अच्छा लगा कमेंट करने के लिए दिल से शुक्रिया आपने अपनी बात रखी मुझे बहुत अच्छा लगा बात के जरिये से बात रखा जाया तो बहुत अच्छा लगता है वहीं पर जब गाले गलोज की बात आती है किसी की इज़्जत को तार तार जब किया जाता है तो बहुत लगता है वहीं पर जो सीमा जो हरकत करी थी बभीता रानी उनकी चाची है कि उनकी मौसी है कि उनकी कौ किया मुझे वी बुरा लगा लेकिन उन्ही वभीता राणी का फिल्लूता कर शोचल मीडिया यूं करकर के इस तरीके से ढखाएंगा कि वह किसी किसी को गाली गलोज ना करो याप अपस में जगडा मत करो बात को बात से रखो जैदा अच्चा लगेगा इधर से भी एह घुन गी उधर से मैं इधर की सपोर्टर हूं करें दिए कि कानोन जब उसको गलतें जल में डालो यह नवाज को मे को रिस्तेदार नहीं ना में संद्सक्राइब तार्ट क Kardash Schonỗ यहां पर गालि को लोज की कि आती जो यहांों पर पिफिक नवाज आजा करें दोस्तों उम्मीद है कि मेरी वीडियो आप लोग को समझ में आगई होगी कि मैं क्या बोलना चाहरी हूं इससे आगे तो साइद मेरे समझ में नहीं आ साइद मेरे सीमा के लिए वीडियो भी नहीं बनाऊंगी क्योंकि मेरा जो राय था मैंने रख दिया है आगे आप लोग के मर्जी कमेंट वोक्स में जरूर बताएगा लेकिन हां अच्छी सी कमेंट करिएगा गाली गलोज करके कमेंट भी मत करिएगा और इसके लिए मैं छमा प्रिता से रखते हैं वह वीडियो देखने में समझ में आता है वहीं पर जब गाली गलोज करके वीडियो बनाते तो बहुत तिमाग खराब हो जाता है तो चलिए मिलते हैं नेश्ट व्लोग के साथ में तब तक के लिए जय स्री राम हर हर महादेव